आज के इस विडियो में हम लोग सीखेंगे कुछ ऐसे इंग्लिश सेंटेंसे जो हमारे डेली यूज में काम आए इस विडियो को एंड तक देखिए ताकि आप भी ये सेंटेंसे सीप पाए और अपने डेली रूटीन में यूज कर सके Let's start बालो में तेल लगाना बहुत ज़रूरी है Oiling hair is very important अपने डर पर काबू पाए Overcome your fears हमारे बारे में क्या? What about us? मुझे जाने दो Let me pass मुझे रात में घूमना पसंद है I like to walk at night उस बिली पर अत्याचार मत करे Don't torture that cat धीरज रखो Be patient क्या तुमने सुबह से कुछ खाया है? Have you eaten anything since the morning? मुझे नहीं पता मैं कब सो गया? I don't know when I slept off मुझे सूरियस्थ देखना पसंद है I like watching sunsets मैं पिछली कर्मियों में पहारियों में गया था I went to the hills last summer उसने कभी अपनी बहन के बारे में शिकायत नहीं की He never complained about his sister पत्र लिखना ना भूले Do not forget to write a letter वो कभी वापस पोन नहीं करता He never calls back ये सम्मान जनक नहीं है It is not respectful उसे संपर्ख करने का कोई अन्य तरीका नहीं है There are no other ways to contact him वो सही नहीं है He is not right ये गर्म है It is hot ये चाबी किसकी है Whose key is this अगला गाना चलाओ Play the next song मुझे ये स्वाद पसंद नहीं है I do not like this flavor मैंने बगीचे में एक तितली देखी I saw a butterfly in the garden मैं दिन में साथ घंटे सोता हूँ I sleep for seven hours a day मैंने गलती से उस पर पैर रख दिया I accidentally stepped on it मैं कल सारी पहनूंगी I will wear सारी tomorrow बिल्कुल नहीं No way आपने उसे कहां रखा Where did you keep it भाग जाओ Run away मुझे बादल देखना पसंद है I like watching the clouds ये फिर कभी पहले जैसा नहीं होगा It will never be the same again ये आज से आपका है It's yours from today Film जल्द ही खतम हो जाएगी The movie will end soon मैं रोज सुभा पौधे पे पानी देता हूं I water the plants every morning मैं शिकार था I was the victim मैंने चिमनी साफ की I cleaned the chimney मैं एक शाकाहारी हूं I am a vegetarian मैं एक मांसाहारी हूं I am a non-vegetarian आज चात बहुत खूबसूरत लग रहा है The moon looks so pretty today मैंने उसे कभी नहीं समझा I never understood him अगली बारी मेरी है Next is my turn उसे सजा दी गई He was punished मैं इस हफ़ते व्यस्त हूं I am busy this week मुझे घरी की तिक तिक सुनाई दे रही है I can hear the clock ticking मैंने नौकडी के लिए आवेदन किया है I have applied for a job मैं ये कर सकता हूं I can do it मैंने सोचा था कि ये खतम हो गया था I thought it was over मुझे वो पसंद है I like him मैं अपना खाना खुद बनाता हूं I make my own food मुझे तुम्हारे साथ खेलना अच्छा लगता है I love to play with you मैं उसका नाम नहीं जानता I don't know his name वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताए अगर ये वीडियो मददकार है तो लाइक और शेर करें ऐसे ही और सीखने वाले वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें देखने के लिए धन्यवाद झाले वीडियो करें